नमस्ते फ्रेंट्स वेलकम टू पूर्णिमाज बिट्स अन बाइट्स आज ब्रेक्फस्ट में मैं बना रहे हूं धोसा मसाला धोसा तो आज इसी की रेसिपी आपसे सेर करूंगी यह खाने में भी उतना ही टेस्टी बनती है और जब चाहे आप इसे जट से बना सकते हैं तो मैंने पॉना कप सूजी लिया है यह रेगुलर वाले सूजी है कोई बारिक सूजी नहीं है और मैंने ले लिया है दो चम्मज गेहूं का आठा तो इसे साथ में मुझे ग्राइंड कर लेना है और मैंने पॉना कप सूजी लिया है तो उससे थोड़ा कम हाप कप मैंने दही लेना है जितना सुझी लेना है उससे थोड़ा कम ही द लेना है है तो आव इसे ग्राइंड कर ո्य है कि ऐस फबीड हो जाए तो यह गषिए यह न भारिक हो गई है तब इसे मैं एक बाउल में ट्राइंसफर कर लूंगी हाँ अब है की अधर करूंगी नम और यह दही तो इसे मैं अच्छा से मिक्स कर लोंगी तो पहले मैं अच्छा से मिक्स करूंगी फिर मैं थोड़ा से पानी आड़ करूंगी तो यह मिक्स करने के अबाद मैं थोड़ा पानी आड़ कर रही हूं और फिर से मैं इसे अच्छे से मिक्स करूंगी जब तक गुठली ना रह जाए हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तो मैं इसमें हापकप से थोड़ा कम पानी भी आड़ कर लिया है यह अच्छे से मिक अब मैंने कढ़ाई में ले लिया है ये बादाम तो इसे मैं राइ ही रोस्ट करूँगी अब छिल के हटा लेना है आज मैं ब्रेक्फस्ट में थोड़ी जल्दी में हूं तो पूरे छिल के हटा नहीं पाई हूं तो इसमें ले लेना है मेर्च अद्रक अब इसे मैं पीस लों कड़ी पत्ता तो सर सर सो जब थोड़े चया तखने लगे तब मैं डाल दूंगी यह कड़ी पत्त के लिए और ये लेट चिली बारडर जिवám को बंग कर देना है और इसे थोड़े के मिक्सर में इसे मिला लिया है आप डाल लोंगे मैं नमाक तो मैंने थोड़ा सा काला नमक भी यूज किया है इसे टेस्स बहुत अच्छा आता है तो मैं वही कड़े में बनाने वाली हूँ यह सब्सी तो मैंने कड़ी पत्ता के छॉप को इस पे एड़ कर दिया है तो पहले मैंने धुगनेफे पानी ले लिया है यह आप को डाल लेकर मैं थोड़ से नमक विकर खोंगे मीच मैं से विच जोसी कड़े में थोड़ी सशो का खेल यह कि अब मैं बादल तो थोड़ी सा ऐ करूंगे तो बादम जब थोड़ा फ्राइब हो जाए तो उसे अब निकाल लेती हो तो बादम को निकाल लेने के बाद इसी तेल में मैं एड़ करूंगी थोड़ा से ये सर्सु के खोड़न सर्सु आड़ करने के बाद सर्सु चेट निक लगे तब मैं अउग चात दूँगी हो एक क्टिवी ये छोड़ी पीसे मैंने नारियल को काट लिया है उसे भी आड़ कर दूँगी तो इसे थोड़ी देर अच्छे से फ्राइब कर लेंगे तो अब मैं डाल दूँगी इस पर कड़ी पत्ता और मैंने कुछ हरी मिच को भी चुड़ी टुकड़ों में काट लिया है तो वह भी मैं एड़ कर लूँगी तो इसे अच्छे से चला लेना है तो अब मैं इसमें जो कहले से बॉल किया हुआ हुआ है उसे भी एड़ कर तो मैंने अलू में थोड़ से नमक एड़ किया था अब मैं डाल दूँगी तो स्वादा नुसर नमक और रेच लिगा हो जाए तो यह मेरी सब्जी भी बूसा के लिए क्यार हो गई है यह सब्जी भी खाने में बहुती तेस्टी लिगती है तेंस में हर एक रेसिपी वही आपके साथ सेयर करती हूं जो आप मेरे घर में सुपी को पसंद आती है तो यह में हर वीडियो में ही बोलती हूं तो आप इसे जरूर प्राइ कीजिएगा और मुझे कॉमें जरूर कीजिएगा यह रेसिपी आपको कैसे लगी लास्ट में मैं आड़ कर दूगे यह पानी आड़ करूंगी अच्छा सी मिक्स कर लेना है यह देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ठोड़ी पतली तब मैं आड़ करूंगी इन्हो तो मैने को दो चमज डाल की इस तरह से हमें फैला लेना है पूरे तवे पर फ्रेंज आप अगर मेरी चैनल में नहीं है तो प्लीज चैनल को बसे सब्सक्राइब कीजिएगा साथ में बिल आइकन को भी प्रेस करने बिलकुर न भोले ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी पर से में डालोंगे थोड़ी सी ओयल तब नीचे से जब थोड़ी कालर ब्राउन हो जाए तो उसे प्लेट लाइना तो यह अब हो गई मेरी धुसा तहिया तो चलिए इस अब सब्सक्राइब कर लेता है तो आप भी से जरू ट्रै कीजिएगा फ्रेंड्स वीडियो पसंद